Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the Daily Hindu News and Editorial Analysis of 5th of February 2021. तो गाइज आज है तारीख 5 फरवरी 2021 और है फ्राइडे। देखेंगे आज का the Hindu complete newspaper. The Hindu complete newspaper को एनालाइज करेंगे, बट लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोगों को इस कंप्लीट न्यूज़पेपर का पीडीएफ चाहिए तो क्या करना है, सबसे पहले डाउनलोड करना है टेलीग्राम और फिर जाकर सर्च बॉक्स में टाइप करना है Deepak Yadav education. As you can see guys, आप लोग को ये चैनल मिल जाएगा। बहुत ही सिंपल है, आप लोग को इसके ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक कर पाओगे चैनल ओपन हो जाएगा, इसको ज्वाइन कर लेना। देखो अगर आप लोग को इस तरीके से इस चैनल नहीं मिलता है तो बहुत ही आसान तरीका वो क्या है, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Telegram link के नाम से डायरेक्टली वो इस चैनल का लिंक दे रखा है। जैसे ही आप लोग लिंक को क्लिक करोगे ये चैनल ओपन हो जाएगा, आप इसको ज्वाइन कर पाओगे। देखो मैं बार बार इतना ज्वाइन करने को क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि यहाँ पे आपको डेली The Hindu newspaper मिल जाता है, Daily Current Affairs के वीडियो का पीडीएफ मिल जाता है, डेली डिजिटल नोट्स मिल जाते हैं और ये सारी चीज़ें बिल्कुल फ्री मिलता है। तो आप जाकर इसको ज़रूर ज्वाइन करो और यहाँ पर इन सब चीज़ों को डाउनलोड करो बिल्कुल फ्री में। नाउ आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह हम लोग अपने लेक्चर को एक मैप के क्वेश्चन के साथ स्टार्ट करते हैं। तो जो आज का मैप का क्वेश्चन है वो है बोट्सवाना। तो आप लोगों को मैप में जाकर देखना है बोट्सवाना कहाँ पे लोकेटेड है और किस किस से बाउंड्री शेयर करता है। इन सभी चीज़ों का नाम नीचे कमेंट सेक्शन में टाइप करना है, जिससे आप लोग लंबे समय तक याद रख पाओगे। नाउ यहाँ पे हम लोग बढ़ते हैं आगे। यहाँ पे आज के दिन हमें दो तीन मोस्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल है उनको डिस्कस करेंगे और एडिटोरियल्स लेंगे, साथ ही साथ जो है हमारे कुछ प्रीलिम्स रिलेटेड आर्टिकल होंगे, यानी कंप्लीट न्यूज़पेपर को हम लोग एनालाइज करने वाले हैं। तो जो सबसे पहला आर्टिकल है कुछ खास इंपॉर्टेंट नहीं है, बट यहाँ पर फ्रंट पेज पर है तो आपको इसके बारे में मालूम होना चाहिए थोड़ा सा। तो यहाँ पर जो पहला आर्टिकल है उसके बारे में बताया गया कि वही ये 2020 का बताया जा रहा है, यानी दिसंबर 2020 में क्या था, कम से कम हर पांच इंडियन में से one in five Indians expose to novel corona virus. यहाँ पे ये बोला गया कि हर एक पांच इंडियन में से जो एक बंदा है वो कोरोना वायरस में ही था, यानी उसके अंदर कोरोना वायरस का एक्सपोजर देखने को मिलता था। ठीक है, यानी आज के टाइम पर अगर हम देखें तो ये कोविड नाइन्टीन काफ़ी ज़्यादा डाउन पहुंच चुका है और यहाँ पे हम लोग काफ़ी हद तक इसे कंट्रोल कर पा रहे हैं। बहुत सारी वैक्सीन्स अगर हम बात करें डेवलप हो रही हैं। इंडिया की दो वैक्सीन चल रही है आज के टाइम पर, एक है कोवैक्सीन, ठीक है, और एक है कोविशील्ड जो कि अच्छी तरीके से काम कर रही है और हम लोग वैक्सीनेशन आज के टाइम पे कर रहे हैं इन दोनों वैक्सीन्स के द्वारा। ठीक है, तो यहाँ पर ये सारी चीज़ें हैं और यहाँ पे इतना कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है। नाउ अगर हम बात करें, ये सब आप कह सकते हो किसने बोला था, ये सब बोला गया है आईसीएमआर के द्वारा, Indian Council of Medical Research के द्वारा। नाउ अगर हम बात करें आईसीएमआर की फुल फॉर्म मैंने आप लोगों को बता ही दिया। अब इसका एक और क्वेश्चन क्या है कि इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है वो आप लोगों को बताना है नीचे कमेंट सेक्शन के अंदर। ओके, तो पहला आर्टिकल तो यहाँ पे कुछ इतना इंपॉर्टेंट नहीं है तो आप इसे इजीली स्किप भी कर सकते हो, लेकिन आप लोगों को मालूम होना चाहिए आपकी नॉलेज के लिए। नाउ उसके बाद यहाँ पे आता है नेक्स्ट आर्टिकल और यहाँ पर आप लोग देख पाओगे कि आज के टाइम पर सोशल मीडिया हैंडल्स पे बहुत ज़्यादा चीज़ें देखने को मिल रही है, खासकर अगर हम बात करें ट्विटर को लेकर। ठीक है, तो अभी हुआ क्या था, मैंने आप लोगों को कल भी बताया था कि 26 जनवरी यानी रिपब्लिक डे पर हम लोगों ने देखा कि काफ़ी ज़्यादा डिस्प्यूट क्रिएट हुआ। ठीक है, जो फार्मर्स थे, पुलिसमैन थे, इन दोनों के बीच में आपस में बहुत ज़्यादा डिस्प्यूट क्रिएट हुआ है। क्यों क्रिएट हुआ है? क्योंकि फार्म लॉज लाए गए हैं, फार्म लॉज के अगेंस्ट जो है हमारे फार्मर्स जो है वो प्रदर्शन कर रहे हैं, प्रोटेस्ट कर रहे हैं, ताकि जो फार्म लॉज है उनको वापस से विड्रॉ कर लिया जाए, इसलिए उनका प्रोटेस्ट करा जा रहा है यहाँ पर। लेकिन अभी तक इसका कोई सोल्यूशन निकल कर नहीं आ रहा है। तो उसके बाद आप देखोगे कि यहाँ पे लोगों के द्वारा बोला जा रहा है कि जो गवर्नमेंट है, दिल्ली पुलिस है, दिल्ली पुलिस ने आप कह सकते हो एफ I R registered किया है बहुत सारे लोगों के खिलाफ और इन्वेस्टिगेट किया है, और देखते हुए ये बोला कम से कम 300 से भी ज़्यादा जो सोशल मीडिया हैंडल्स हैं ना, वो यहाँ पर हेटफुल कंटेंट फैला रहे हैं। ठीक है, यानी कि पूरा का पूरा हेटफुल कंटेंट है जो कि आप कह सकते हो सोसाइटी के अंदर सिचुएशन क्रिएट कर सकता है, डिस्प्यूट क्रिएट कर सकता है, उस तरीके से इस उस तरीके का कंटेंट ना सोशल मीडिया के ऊपर आज के टाइम पर फ्लोट कर रहा है। ठीक है, तो अगर हम बात करें बेसिकली, खासकर बात करें ट्विटर की, ठीक है, आज का आपने थंबनेल भी देखा होगा, थंबनेल के अंदर जैसे सब लोग लड़ रहे हैं, चाहे वो स्पोर्ट्स पर्सन हो, प्रोटेस्टर्स हैं, सभी लोग सभी लोग जो है ऊपर देखोगे ट्विटर है, ट्विटर के ऊपर जो है ये बवाल देखने को मिलता है। आप लोग देख पाओगे कि ट्विटर पर हर न, हर एक दिन कोई ना तो कोई नई न्यूज़ ट्रेंड होती रहती है। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें आज के टाइम पर सोशल मीडिया पर दिख रही हैं और काफ़ी ज़्यादा चीज़ें यहाँ पर डिस्प्यूट के तौर पर हम लोगों को देखने में मिल रही हैं। ओके, ना उसके बाद बढ़ते हैं आगे। यहाँ पर आप लोग देख पाओगे आज का कार्टून पिक्चर, जैसे मैंने बता रहा था कि देखो चाहे वो स्पोर्ट्स पर्सन हो, चाहे वो कोई सा भी बंदा हो, आप लोग देख पाओगे यहाँ पर किस तरीके से सारी चीज़ें किस पे चल रही हैं, ट्विटर के ऊपर चल रही हैं। ठीक है, यही हमने आज का थंबनेल भी लगा रखा है, ये आज का हमारा कार्टून पिक्चर भी है। ट्विटर के ऊपर सारी डिस्प्यूट देखने को मिलता है, जितना भी यहाँ पर चीज़ें हैं आपस में, जो भी आप कह सकते हो आर्टिकल ट्रेंड भी हो जाते हैं और बहुत सारी चीज़ें ट्रेंड होने लगती हैं वहाँ पर। ठीक है, लोग जैसे ही वहाँ पर ट्वीट करना चालू कर देते हैं, तो इस इन तरीके की चीज़ें हम लोग को देखने को मिल जाती हैं ट्विटर के ऊपर। तो सोशल मीडिया हैंडल आज के टाइम पर काफ़ी ज़्यादा खतरनाक बन चुका है। यूज़ कर रहे हो आप तो अगर आप लिमिट में यूज़ करो, ज़्यादा टाइम वेस्ट मत करो उसके ऊपर। ठीक है, इन फालतू की चीज़ में मत पड़ो बिल्कुल ज़्यादा भी। ठीक है ना, उसके बाद अगर हम यहाँ पे बात करें पेज नंबर एट के ऊपर, पेज नंबर एट पे बिल्कुल सेम आर्टिकल है जो हमने अभी डिस्कस किया। हर एक पांच इंडियन में से एक इंडियन कोरोना वायरस आप कह सकते हो एक्सपोजर में था। ठीक है, पिछले साल दिसंबर की दिसंबर की बात कर रहे हैं हम। उसके बाद ये वाला आर्टिकल हमने कल भी कवर किया था, नाउ आज भी देखो इसी पेज पर बिल्कुल सेम प्लेस पर ये आर्टिकल आया हुआ है। बताया क्या जा रहा है कि जो एच ए एल है, हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड, इन्होंने प्लान कर लिया है कि भाई ये लोग एक्सपोर्ट करने वाले हैं light combat aircraft, L C A को ये एक्सपोर्ट करेंगे लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट्स को, जैसा आप लोग यहाँ पर पिक्चर के अंदर देख रहे हो। ओके, नाउ उसके बाद यहाँ पे आप सबसे पहले ये देखो कि जो H A L, H A L के चेयरमैन एंड मैनेजिंग डायरेक्टर हैं आर माधवन, इन्होंने बोला थर्सडे में कि जो हर एक लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट होगा उसका नाम क्या है, एम के वन ए जेट। तो यहाँ पे इसकी कॉस्ट होने वाली है 306 करोड़ रुपए की, हर एक एयरक्राफ्ट की होगी 306 करोड़ रुपए की कॉस्ट। इसमें अगर यहाँ पे जो ऑर्डर है हमारा, हमारा जो कॉन्ट्रैक्ट है वो है तिरासी एल सी एस का, ठीक है। हम लोगों ने कितना ऑर्डर किया है इंडियन एयरफोर्स के लिए, हमने ऑर्डर किया है कि भाई आप लोग बना दो तिरासी लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट को मैन्युफैक्चर कर दो, और उसकी जो कॉस्ट बैठ रही है वो है अड़तालीस हज़ार करोड़ रुपए। यहाँ पे हम लोग इसकी कॉस्ट को बैठा रहे हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे एक चीज़ और है, वो ये है कि अगर हम सिंगल सिंगल कॉस्ट देखें तो यहाँ पे आपको सबसे पहले जानने को मिलेगा कुछ तो एयरक्राफ्ट हम लोग, जैसे कि हमने तिरासी एयरक्राफ्ट का ऑर्डर दिया है कि ठीक है, ये जो हमारे लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट होंगे तिरासी, इसके अंदर से कुछ एयरक्राफ्ट जो है हम लोगों ने ट्रेनिंग के लिए मांगे हैं, ट्रेनर एयरक्राफ्ट की। आप लोग ट्रेनर एयरक्राफ्ट को इस मैन्युफैक्चर करो, यानी ताकि क्या हो सके कि हम लोग लोगों को ट्रेनिंग दे सकें उन एयरक्राफ्ट के दौरान, ठीक है। एयरक्राफ्ट चलाने के लिए पहले ट्रेनिंग देनी पड़ेगी, तो एक ट्रेनर एयरक्राफ्ट की भी हमने कॉस्ट मांग, सॉरी, ट्रेनर एयरक्राफ्ट की भी हमने डिमांड करी है और इसका भी हमने ऑर्डर किया है। तो यहाँ पे जो एयरक्राफ्ट बेसिकली जो नॉर्मल वाले हैं उनकी 309 करोड़ रुपए की कॉस्ट है, और जो दूसरे जो ट्रेनर हैं उनकी 280 करोड़ रुपए की कॉस्ट है। तो ये चीज़ आप लोग देख पाओगे, और आने वाले टाइम पे ये इंडियन एयरफोर्स के पास एयर एयरक्राफ्ट आप लोगों को देखने को मिल जाएंगे, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर बोला यह गया है कि जल्द से जल्द यहाँ पर ये एयरक्राफ्ट मिल जाएंगे इंडियन एयरफोर्स को। नाउ पेज नंबर नाइन के ऊपर आएंगे, यहाँ पर पॉलिटिक्स रिलेटेड आप लोग आर्टिकल देख रहे हो सारे के सारे, तो ये आप लोगों को ध्यान रखना है, UPSC कभी भी पॉलिटिक्स रिलेटेड आर्टिकल नहीं पूछता है, तो इनको आप लोग इजीली स्किप कर सकते हो। नाउ पेज नंबर टेन के ऊपर आएंगे तो ये एक अच्छा आर्टिकल आप लोगों के सामने आ जाता है, और यहाँ पर बताया गया राजपथ के बारे में, ठीक है। राजपथ यानी कि सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट के बारे में डिस्कस करेंगे। मैं आपको थोड़ा सा डिटेल में बताने वाला हूँ आज सेंट्रल विस्टा के बारे में, और क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है और काफ़ी टाइम हो गया हमारे हमने पढ़ा नहीं है इसको, ठीक है। तो जो सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट है उसके डेवलपमेंट के लिए उसके रीडेवलपमेंट स्टार्ट हो चुका है, और थर्सडे में आप कह सकते हो वहाँ पे पूरी तरह से इसको स्टार्ट कर दिया गया है। और ऐसे ही हम लोग जो नया पार्लियामेंट बना रहे थे उसकी भी पहली बात नींव रख दी गई है, लास्ट मंथ यानी पिछले महीने उसकी नींव रख दी गई है। अब वो नया पार्लियामेंट बनना स्टार्ट हो चुका है। तो हम लोग देखते हैं भाई, इसकी भी आप देख सकते हो स्टार्टिंग हो गई है कि सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट की। देखोगे यहाँ पे पंडित वगैरह जो भी हैं यहाँ पर इस प्रोजेक्ट को स्टार्ट कर चुके हैं। नाउ डिस्कस करते हैं इस प्रोजेक्ट के बारे में। एक पिक्चर में आप लोगों को सारी चीजें क्लियर हो जाने वाली हैं। यहाँ पर आप देख पाओगे यह है कुछ सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट, ठीक है। यहाँ पे आप लोग देख पाओगे, यहाँ पे आप लोग ध्यान से देखना इस पिक्चर को, जैसे कि दिल्ली के अंदर यहाँ पे आप देख पाओगे ये इंडिया गेट है, ठीक है, इंडिया गेट है। इंडिया गेट के सामने वाला जो रास्ता है जहाँ पे परेड होती है, राजपथ वाला एरिया है। उसके बाद आप सामने देख पाओगे यह है आ, हमारा पार्लियामेंट, ठीक है। उसके बाद अगर आप देख पाओगे यहाँ पर आप आगे पढ़ोगे, ये पार्लियामेंट हमारा पुराना वाला ये है, नया वाला पार्लियामेंट ये है, और ये हमारा राष्ट्रपति भवन, सॉरी मैं पार्लियामेंट बता रहा हूँ, ठीक है। तो ये हो गया हमारा राष्ट्रपति भवन। अब हम लोग अगर आगे देखें तो इसमें क्या क्या चीज़ें डेवलप हो रही हैं उसके ऊपर खासकर फोकस करना है। तो ये जो एरिया है ये लगभग ये इंडिया गेट से राष्ट्रपति भवन का जो डिस्टेंस है कम से कम थ्री किलोमीटर्स का है और इन थ्री किलोमीटर्स में ही हम लोग वापस से चीज़ों को रीडेवलप कर रहे हैं। जैसे आप लोग देख पाओगे यहाँ पर ये जो गोल सा दिख रहा है छोटा सा, ये हमारा पुराना वाला पार्लियामेंट है। इसके बराबर में ही हम लोग एक नया पार्लियामेंट बना रहे हैं, ठीक है। इसके बराबर में हम लोग नया पार्लियामेंट बना रहे हैं। यहाँ पे इस पूरे एरिया में हम लोग बदलाव कर रहे हैं। उसके बाद यहाँ पे हम लोग नया कॉमन सेंट्रल सेक्रेटेरिएट बना रहे हैं। और यहाँ पे आप छोटे छोटे राष्ट्र सॉरी राष्ट्रपति भवन के बराबर में आप छोटा छोटा ये देखोगे, ये हम लोग एक नई चीज़ ये बना रहे हैं, न्यू रेसिडेंसीज और पीएम के लिए, प्राइम मिनिस्टर के लिए और वाइस प्रेसिडेंट के लिए नया रेसिडेंट बना रहे हैं। उसके बाद यहाँ पे आप देखोगे एक छोटा सा ये और वो बन रहा है प्राइम मिनिस्टर का ऑफिस, नई बिल्डिंग बन रही है प्राइम मिनिस्टर ऑफिस के लिए। तो यहाँ पे ये सारी चीज़ें जो है ये नई चीज़ें बनेंगी, यानी अभी यहाँ पर ये चीज़ें नहीं है। तो इस तरीके से हम लोग रीडेवलप करने वाले हैं चीज़ों को, ठीक है, नई नई चीज़ों को यहाँ पर बिल्टअप करने वाले हैं। और इसमें जो कॉस्ट है वो पता है कितनी लग रही है, ये है आप लोगों को कॉस्ट दिखाई देगा बीस हज़ार करोड़ रुपए लगा रहे हैं पूरा का पूरा हम लोग इस पूरे एरिया को रीडेवलप करने के लिए। तो ये था प्रोजेक्ट, इसके बारे में याद रखना, ठीक है, क्योंकि अभी काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ के अंदर है नया पार्लियामेंट, नया पार्लियामेंट, सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट। तो ये कुछ प्रोजेक्ट के बारे में आप लोग इस पिक्चर के थ्रू आई होप आप लोगों को ये क्लियर हो गया होगा, ठीक है। नाउ हम लोग आगे बढ़ते हैं अपने न्यूज़पेपर की तरफ। तो ये प्रोजेक्ट जो है स्टार्ट हो चुका है, जल्दी से हम लोगों को बनता हुआ नजर आएगा। ना उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल यहाँ पे आप लोगों को देखने को मिलेगा। बात करी गई है कि हेल्थ जो है वो सिर्फ और सिर्फ कोविड नाइन्टीन के बेसिस के ऊपर नहीं है, क्योंकि अभी जो बजट आया है पहली फरवरी को, उसके अंदर जो हेल्थ के ऊपर ध्यान दिया है, हेल्थ के ऊपर जो इतना पैसा लगाया है वो सिर्फ और सिर्फ कोविड नाइन्टीन की वजह से लगाया है। लेकिन यहाँ पर जो है राइटर ये बोल रहे हैं कि भाई देखो कोविड नाइन्टीन की वजह से ही हम लोग को इसके ऊपर हेल्थ के ऊपर पैसा नहीं लगाना है, और भी बीमारियां हैं जो कि इंडिया के अंदर स्प्रेड हो रही हैं। कौन कौन सी बीमारियां मैं भी आपको अभी आपको बताऊंगा, लेकिन उससे पहले जान लेते हैं जो बजट आया है फर्स्ट ऑफ फेब को, उसके अंदर हम लोगों ने हेल्थ सेक्टर के अंदर एक सौ सैंतीस परसेंट से बढ़ोतरी देखने को मिली है, ठीक है। एक सौ सैंतीस परसेंट से हम लोगों ने एक्सपेंडिचर बढ़ा दिया है, काफ़ी हम लोग खर्च कर रहे हैं हेल्थ सेक्टर की तरफ। लेकिन अगर हम बात करें तो हम लोग वाटर के ऊपर, सैनिटेशन के ऊपर, ऑनगोइंग वाटर सैनिटेशन, इन चीज़ों के ऊपर खर्चा कर रहे हैं, ठीक है। और यहाँ पे थोड़ा हमने कोविड नाइन्टीन के ऊपर ध्यान दिया है, वैक्सीनेशन के ऊपर ध्यान दिया है। लेकिन अगर हम बात करें नॉर्मली जो बीमारियाँ फैल रही हैं, खासकर जो फैलती हैं इंडिया के अंदर, वो आपको देखने को मिलेगा डायरिया, मलेरिया, डेंगू और डायरियल डिजीजेस हो, हो गई, और बहुत सारी यहाँ पर चाइल्ड की डेथ्स देखने को मिलती है इन सब डिजीज़ की वजह से। और साथ ही साथ stagnant water, non disposal, solid and liquid waste हो गया। तो इन सब चीज़ों को मेंटेन करने के लिए भी हम लोग को ध्यान देना चाहिए था, इन चीज़ों को ऊपर भी हम लोगों को फोकस करना चाहिए था। सिर्फ हम लोग जो है कोविड नाइन्टीन को लेकर नहीं चल सकते हैं, क्योंकि कोविड नाइन्टीन पे हम लोग लड़ रहे हैं उससे, और आज के टाइम पर हम लोग ख़त्म कर सकते हैं। देखोगे आप यहाँ पे सिर्फ कोविड नाइन्टीन की वैक्सीन के लिए पैंतीस हज़ार करोड़ रुपए दे रखे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर इस तरीके से चीज़ें चल रही हैं, बजट के अंदर ये सारी चीज़ें बताई गई हैं। तो ऑथर के द्वारा यही कहना है कि आप लोगों को थोड़ा हटके भी ध्यान देना है और बाकी चीज़ों के ऊपर भी आपके ध्यान देना पड़ेगा और चीज़ों के ऊपर भी आपको एक्सपेंडिचर करने पड़ेंगे। ओके, ना उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल यहाँ पे आप लोग देख पाओगे, बताया गया जो मैटरनल वेलफेयर स्कीम है, बेनिफिशरीज हैं, वो आज के टाइम पर क्रॉस कर चुके हैं एक लाख पिछहत्तर हज़ार करोड़ लोगों को, ठीक है। तो यानी कि जो मैटरनल वेलफेयर यानी कि जो माँ है, ये सब विमेन फीमेल हैं, तो ये जो आप देख पाओगे जो प्रेग्नेंट वीमेन है, तो जो प्रेग्नेंट वीमेन है नई या नई नई माँ बनी है, उन सबको एक फाइनेंशियली सपोर्ट दिया गया था under the P M M V Y scheme के अंडर में। पी एम वी वाई मतलब प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना, ठीक है। तो यहाँ पर ये स्कीम लाई गई थी जिसमें जो भी प्रेग्नेंट वीमेन या नई वीमेन, नई माँ बनी है, उन लोगों को एक फाइनेंशियल सपोर्ट दिया जाए। तो गवर्नमेंट की स्कीम जो है आज के टाइम पे अगर हम देखें तो क्रॉस कर चुकी है लगभग 1.75 करोड़ मैटरनल वेल मैटरनल लोगों को, ठीक है। यहाँ पे जो औरत हैं इन, उन लोगों को कम से कम एक लाख पचहत्तर हज़ार करोड़ लोगों को यहाँ पे कवर कर चुकी है ये स्कीम। तो काफ़ी बढ़िया है इसमें यहाँ पर आज के टाइम पर अगर हम देखें। अब अगर हम बात करें तो कम से कम यहाँ पे आप देख पाओगे कि कितना इसमें हम लोगों ने कॉस्ट लगा दी है। इसमें पाँच लाख सॉरी पाँच हज़ार नौ सौ इकतीस करोड़ रुपए हम लोग लगा चुके हैं, दे चुके हैं लगभग 2018 और 20 के अंदर में, ठीक है। 2018 से 20 तक हम लोग इतना पैसा लगा चुके हैं इस स्कीम के अंडर में, जिससे काफ़ी बढ़िया यहाँ पे आज के टाइम पे हम लोगों को रिस्पॉन्स देखने को मिल रहा है। इस ऐसी स्कीम को हम लोगों को आगे के लिए भी बढ़ानी चाहिए, ठीक है। और यहाँ पे बच्चे के लिए भी काफ़ी बढ़िया है, साथ ही साथ वेमेन के लिए भी काफ़ी बढ़िया है। ऐसी स्कीम की हम लोग को और भी ज़्यादा ज़रूरत है। इसमें क्या हुआ, इस स्कीम के अंडर में under P M M V Y scheme जो प्रेग्नेंट वेमेन है या फिर लैक्टेटिंग मदर है, इन्होंने रिसीव करा है पाँच हज़ार रुपये on the birth of their first child, यानी कि जैसे इनका पहला बच्चा हुआ है इन लोगों को पाँच हज़ार रुपये दिए गए हैं in the three instalments. Okay, मतलब कहीं ना कहीं फिर भी एक छोटा सा सपोर्ट दिया गया है, तो उसकी यहाँ पर कोई वो नहीं है, तो सरकार के द्वारा एक सपोर्ट दिया गया है लगभग 1.75 करोड़ वीमेन की तरफ। ओके ना उसके बाद यहाँ पे आप देख पाओगे India strike cautions note to development in Myanmar. Myanmar के अंदर आज के टाइम पे देखोगे काफ़ी ज़्यादा डिस्प्यूट देखने को मिलेगा। म्यांमार के अंदर मैं आपको थोड़ा सा एक ओवरव्यू देता हूँ कि क्या चल रहा है डिस्प्यूट आज के टाइम पर। तो उसके लिए इंडिया ने जो है अपनी चिंता दिखाई है। और बाकी अगर हम बात करें, बहुत सारी, सिर्फ इंडिया ही नहीं है, बहुत सारी जो कंट्रीज़ है वो यहाँ पर चिंता दिखा रहे हैं। आज के टाइम पे बात करें तो हम लोग आप देख पाओगे कि म्यांमार के अंदर जो है क्या चल रहा है। म्यांमार के अंदर की सिचुएशन हम लोग को जानना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि आप यहाँ पे बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। म्यांमार के अंदर जो है मिलिट्री चाहती है वो अपना मिलिट्री रूल लेकर आए, ठीक है। और मिलिट्री ने काफ़ी हद तक आप कह सकते हो कंट्रोल पहले भी कर चुकी है, वो कम से कम पचास साल तक पहले भी मिलिट्री रूल था म्यांमार के अंदर। नाउ फिर से मिलिट्री यही चाहती है इसके अंदर सॉरी मिलिट्री रूल आ जाए, ठीक है। तो उसके लिए यहाँ पर आगे बढ़ चुकी है और यहाँ पे आप कह सकते हो मिलिट्री कूप देखने को मिल, मिल गया, यानी कि म्यांमार के अंदर तख्ता पलट हो गया है।
तख्ता पलट यानी कि जो मिलिट्री है वो अपना रूल लेकर आ चुकी है। जो भी वहाँ की लीडर थी, जो भी एनएलडी थी या फिर एनडीएल, मुझे याद नहीं आ रहा, वहाँ का जो एक पॉलिटिकल पार्टी है जो कि वहाँ की लीडर थी, जो कि चुनकर आई थी म्यांमार की, लेकिन यहाँ पर उन लीडर को भी आप कह सकते हो रिमांड पर ले रखा है और बहुत सारी सिचुएशन क्रिएट कर रही है। लोग अगर प्रोटेस्ट कर रहे हैं तो मिलिट्री कह रही है आपको प्रोटेस्ट नहीं करना है, ठीक है। इस तरीके से सिचुएशन वहाँ पर क्रिएट हो रही है और मिलिट्री अपने हाथ में लेना चाह रही है आज के टाइम पर सब कुछ। तो यहाँ पर एक तरफ तो ये हो गया, ठीक है। दूसरी तरफ आप देखोगे इंडिया के रिलेशन जो है श्रीलंका से वो भी खराब हो रहे हैं, वो भी इस आर्टिकल के अंदर बताए गए। ईसीटी को लेकर ये मैंने कल ही डिस्कस किया है कि जो ईस्ट कोस्ट टर्मिनल है, इंडिया ने डिसाइड किया था कि हम लोग श्रीलंका के अंदर ये वाला पोर्ट डेवलप करेंगे कोलंबो के अंदर, लेकिन श्रीलंका ने मना कर दिया। लेकिन तो आप इससे समझ सकते हो रिलेशन कितने ज़्यादा खराब हो रहे हैं, क्योंकि क्यों रिलेशन क्यों खराब हो रहा है, देखो हम लोग बुरा नहीं मानते, लेकिन चाइना ने वहीं पे ही पोर्ट, इसके बराबर में दूसरा पोर्ट डेवलप किया है, चाइना को कोई मना नहीं हुई है, इंडिया को मना हुई है, तो इससे यहाँ पर रिलेशन भी खराब हो रहे हैं। तो यहाँ पर दोनों को, दोनों का ही एस्पेक्ट लेकर बताया गया है इस आर्टिकल के अंदर। ना उसके बाद आगे बढ़ते हैं, पेज नंबर 11 के ऊपर आप आओगे एडवर्टीजमेंट है, पेज नंबर 12 पर भी एडवर्टीजमेंट है, आप इजीली स्किप करो। पेज नंबर 13 के ऊपर म्यांमार की सिचुएशन मैंने आप लोगों को बता दी है। मिलिट्री रूल, यहाँ पे मिलिट्री जो है वो कूप करना चाहती है, यानी कि तख्ता पलट देखने को मिल रहा है। तो जो प्रोटेस्टर्स हैं वो बाहर निकल तो गए हैं, लेकिन यहाँ पर मिलिट्री उन्हें मना कर रही है कि भाई आप लोगों को यहाँ पे प्रोटेस्ट वगैरह नहीं करना चाहिए। ओके, तो ये थी सिचुएशन। इस रेजिस्टेंस के अंडर में जो म्यांमार है उसने पूरे के पूरे एफबी को ब्लॉक कर दिया है, ठीक है। आप लोग यहाँ पे देख पाओगे फेसबुक को म्यांमार ने ब्लॉक कर दिया है, ठीक है, ताकि जो है इनकी आप कह सकते हो हेटफुल कंटेंट वगैरह ना फैला जाए ना। उसके बाद यहाँ पे एक और अच्छा आर्टिकल ये देख पाओगे, मैंने पहले भी आप लोगों को बता चुका हूँ इसके बारे में। जो डब्ल्यू एच ओ की टीम है, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की, वो वुहान पहुंची है, ठीक है, ताकि वुहान यानी जो कि चाइना के अंदर है जहाँ से कोरोना वायरस निकला था, तो यहाँ पर ये इस इस जगह पर पहुंची ताकि टेस्टिंग वगैरह करी जाए, भाई कैसे हुआ ये सब, कैसे कोविड नाइन्टीन ओरिजिन हुआ, इन सब चीज़ों के ऊपर टेस्टिंग वगैरह करी जाए। तो भाई टीम पहुंच चुकी है और मजाक कर मजाक चल रही है वहाँ पे खूब। जो चाइनीज़ के साइंटिस्ट हैं वहाँ पर आराम से मजाक वजाक चल रही है, वहाँ पे चेकिंग वगैरह चल रही है इस चीज़ को लेकर कि भाई यहाँ पर जल्द से जल्द हम लोग जो वायरस है उसका ओरिजिन के बारे में पता लगा सकें। ओके, नाउ उसके बाद यहाँ पर पेज नंबर 14 के ऊपर आएंगे, दैट इज बिजनेस सेक्शन. यहाँ पे इकोनॉमी से रिलेटेड आर्टिकल आते हैं, लेकिन आज के दिन कोई भी आर्टिकल नहीं है, आप लोग देख सकते हो जो कि हम लोग कवर करें, ठीक है। कोई भी इंपॉर्टेंट आर्टिकल नहीं है तो आप लोग यहाँ पे इजीली इस पेपर को भी छोड़ सकते हो। ओके, तो ये था हमारा कुछ वर्ल्ड सेक्शन, हमने देख लिया दुनियादारी के अंदर क्या चल रहा है। नाउ अब चलते हैं हम अपने एडिटोरियल्स की तरफ। तो आते हैं page number six, that is editorial. Editorial पे आप लोग देखोगे हमारे पास तीन चार एडिटोरियल हैं जो कि डिस्कस करने हैं। सबसे पहला एडिटोरियल आता है ये वाला, और इसके अंदर बताया गया रेल और बसेस को लेकर। भाई आज के टाइम पे अगर हम बात करें तो लोगों की बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट हो रही है। अगर हम बात करें तो अर्बन एरियाज़ में ज़रूरत है जो मेट्रो रेल्स हैं और जो बसेस हैं इनके ऊपर काम करा जाए, इनको ज़्यादा से ज़्यादा एक्सटेंड करा जाए ताकि जो भीड़ भाड़ है वो ना हो। क्योंकि आज के टाइम पे आप देखोगे, आपको मालूम होगा दिल्ली मेट्रो के अंदर कितना ज़्यादा भीड़ होता है। अभी के टाइम पे कोविड नाइन्टीन की वजह से ही ये थोड़ा बहुत कम हुआ है, अदरवाइज़ आप लोगों को मालूम ही होगा, ठीक है, जो भी दिल्ली गया होगा। उसके बाद बसेस के बारे में बात करें तो बसेस में भी काफ़ी भीड़ चलती है आज के टाइम पर भी। तो इन चीज़ों के लिए हम लोग को डेवलपमेंट करना है इन दोनों ही चीज़ों के ऊपर, ताकि हम लोग आगे बढ़ा सकें इन सब चीज़ों को। तो देखो बजट के अंदर हम लोगों ने वैसे तो हमने खर्चा किया है इसके ऊपर, बजट 2021 जो है इसके ऊपर हम लोगों ने कहा है कि जो अर्बनाइजेशन है उसके ऊपर काम करेंगे, जो मेट्रो रेल है उसको बढ़ाएंगे, बस सर्विस है उसको भी बढ़ाया जाएगा सेंट्रल फंडिंग के थ्रू, ठीक है। तो इनके ऊपर हम लोग काम करेंगे। मेट्रो हमने पहले भी डिस्कस किया बजट के अंदर कि जो मेट्रो सर्विसेज हैं वो बढ़ाई जाएंगी और बसेस के ऊपर भी हम लोग थोड़ा सा उसको एक्सटेंड करेंगे। तो कोविड नाइन्टीन ने तो खैर वैसे रेड़ मार दिया, आप लोग को मालूम होगा। कोविड नाइन्टीन की वजह से लोगों ने जाना ही बंद कर दिया मेट्रो रेल में या बसेस में। लोगों ने अपनी पर्सनल कार खरीद ली है, लोगों ने अपने पर्सनल वही व्हीलर आप कह सकते हो खरीद लिए हैं, ठीक है। जैसे जिसके पास ज़्यादा पैसा है उसने फोर व्हीलर खरीद लिया, कम पैसा है तो उसने टू व्हीलर खरीद लिया, जिसके पास पैसा नहीं है तो वो आज भी ऐसे ही जा रहा है। नाउ हमारी फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमन, इन्होंने अनाउंसमेंट कर दिया कि भाई सेंट्रल फंडिंग कम से कम 1957 करोड़ रुपए, 63246 करोड़, 14788 करोड़, तो यहाँ पे ये सब पैसा लगाया जा रहा है। कहाँ कहाँ पर, कोची, चेन्नई, बेंगलुरु, इन सब के जो मेट्रो प्रोजेक्ट्स हैं वहाँ पर, ठीक है, कि मेट्रोज को और ज़्यादा बढ़ाया जाएगा, मेट्रो के ऊपर काम करा जाएगा। उसके साथ साथ 18,000 करोड़ का प्लान हम लोग कर रहे हैं कि जो पब्लिक बसेस ट्रांसपोर्ट हैं उसके अंदर हम लोग आ-, आगे बढ़ सकें, यानी कि यूजिंग पीपीपी मॉडल। पीपीपी यानी पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप मॉडल को हम इस्तेमाल करके पब्लिक बसेस ट्रांसपोर्ट को भी आगे बढ़ाएंगे, जिसमें हम लोग ट्रेन करने वाले हैं लगभग 20,000 बसेस को, ठीक है। क्योंकि आज के टाइम पर अगर हम देखें तो बसेस के अंदर भीड़ भाड़ ज़्यादा चलती है। खासकर इंडिया की बात करें तो इंडिया के अंदर एक हज़ार ब-, एक हज़ार लोगों के ऊपर सिर्फ और सिर्फ ए वन पॉइंट टू बसेस हैं, ठीक है। 1000 लोगों के लिए 1.2 बसेस हैं इंडिया के अंदर अगर हम बात करें। और अगर उसी की तरह हम थाईलैंड के अंदर देखें तो 1000 लोगों के ऊपर 8.6 बसेस हैं, यानी कि सिचुएशन यहाँ पे ज़्यादा बढ़िया है, इंडिया के अंदर ज़्यादा बुरी हालत हो रही है, ठीक है। तो इन चीज़ों को यहाँ पर अच्छे से हम लोग को डेवलप करना पड़ेगा और खर्चा कर रहे हैं तो हम लोग वैसे कर ही रहे हैं, लेकिन इनके ऊपर हम लोग को अच्छी तरीके से पैसा लगाकर इन चीज़ों को डेवलप करना पड़ेगा, अर्बन एरियाज़ को डेवलप करना पड़ेगा ताकि लोगों को जो है ये प्रॉब्लम्स क्रिएट ना हो। ओके, उसके साथ साथ अगर हम बात करें सेंसस 2011 का जो आया था, उसमें जो नंबर ऑफ, आप कह सकते हो नंबर ऑफ सेंसस टाउन्स थे या भी और urban for census purposes but not named urban local bodies grew tremendously over a decade. They lack access to funding, infrastructure, capacity to meet the needs of a larger populations even now. आज के टाइम पे अगर हम देखें तो हुआ क्या है, देखो ये 2011 का सेंसस है। अभी क्या होगा 2021 के अंदर ना दो हज़ार नया सेंसस आ जाएगा, ठीक है। ये जो सेंसस है अभी हम लोग यूज़ करते हैं वो 2011 वाला है। अब जो है नया सेंसस आ जाएगा तो पुराना वाला सेंसस पुराना हो जाएगा। हम लोग को अभी जो नया सेंसस आएगा उसके हिसाब से चलना पड़ेगा, नई नई चीज़ें लानी पड़ेंगी, चीज़ों में बदलाव करना पड़ेगा। और आज के टाइम पर अगर हम देखें तो यहाँ पर पहले क्या होता था, फंडिंग की काफ़ी ज़्यादा कमी है, इंफ्रास्ट्रक्चर अच्छा नहीं है, ठीक है, और ज़रूरत है यहाँ पर कि हम लोग ज़्यादा से ज़्यादा पॉपुलेशंस को कवर कर सकें, क्योंकि क्योंकि यहाँ पर अगर हम लोग अच्छी तरीके से चीज़ों को डेवलप कर पाएंगे, ट्रांसपोर्ट सेक्टर्स को बढ़ा पाएंगे, तभी हम लोग ज़्यादा से ज़्यादा पॉपुलेशन को भी कवर कर पाएंगे, ठीक है। तो इसमें हम लोग को ज़रूरत है रेंटल प्रोजेक्ट्स दो भाई, ताकि लोग आराम से वहाँ पर रह सकें। उसके बाद हेल्थ केयर के ऊपर काम करा जाए, बहुत सारी चीज़ें हैं जिनके ऊपर काम करा जाएगा। तो ये सब सेंट्रल बजटरी स्कीम्स में कवर करी गई हैं और यहाँ पर इन सबको आप कह सकते हो हम लोग अर्बन के डेवलपमेंट में कह सकते हैं, जो अर्बन एरियाज हैं उनकी डेवलपमेंट के ऊपर हम लोग ये काम कर सकते हैं। नाउ बात जो खासकर हो रही है वो है ट्रांसपोर्ट को लेकर, ठीक है, transport and urban development, urban areas development, ठीक है। ट्रांसपोर्ट बढ़िया होगा तो लोग अच्छी तरीके से वहाँ पर ईजिली जो है आराम से रह पाएंगे। नाउ ये वाला आर्टिकल जो है खास इतना खैर इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, हम लोग काफ़ी बार पढ़ चुके हैं इसके बारे में। है क्या जो बाइडन की प्रेसिडेंसी है वो वर्ल्ड के लिए क्या क्या हो सकती है, हमें इंडिया के हिसाब से देखनी है। भाई इंडिया के हिसाब से जो बाइडन की प्रेसिडेंसी है वो क्या है, बाइडन इंडिया के लिए सही है या ख़राब है, इसके बारे में डिस्कस करेंगे। खैर यहाँ पर दोनों ही पॉइंट ऑफ व्यू दे रखा है, बाइडन सही भी है इंडिया के लिए और ख़तरनाक भी है। नाउ अगर हम बात करें तो जो बाइडन छियालीसवें प्रेसिडेंट है यूनाइटेड स्टेट्स के, ठीक है। इससे पहले पैंतालीसवें वो थे डोनाल्ड ट्रंप, उससे पहले आप लोगों को मालूम है कौन थे, ठीक है, नहीं मालूम तो नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना पढ़कर, सभी लोगों को मालूम होगा, बहुत फेमस पर्सनैलिटी है उससे पहले, ठीक है। तो यहाँ पर छियालीसवें प्रेसिडेंट थे, छियालीसवें प्रेसिडेंट बन चुके हैं ये जो बाइडन। तो अगर हम बात करें इंडिया के लिए क्या है इनकी सिचुएशन, तो इंडिया के लिए पहले अगर हम देखें तो काफ़ी सही है सिचुएशन, रिलेशन जो है काफ़ी सही है, क्योंकि इंडिया को काफ़ी चीज़ में सपोर्ट करते हैं। खासकर अगर हम बात करें अगर हम बात करें न्यूक्लियर डील के अंदर ईरान को सपोर्ट करता है, जिससे कि इंडिया को काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर सॉरी ईरान के ऊपर से सैंक्शन हटेंगे तो इंडिया से काफ़ी ज़्यादा रिलेशन सही होंगे और इंडिया अपना जो है ईरान से रिलेशन सही कर पाएगा। क्योंकि देखो हुआ क्या है, जो डोनाल्ड ट्रंप है ना, डोनाल्ड ट्रंप साहब ने सब कुछ गड़बड़ा दिया है, यूनाइटेड स्टेट्स के रिलेशन सबसे ख़त्म कर दिए हैं। अब हुआ क्या है, डोनाल्ड ट्रंप ने जिनसे रिलेशन ख़त्म ख़त्म किए हैं उनसे ये मेंटेन कर रहे हैं, ठीक है, और जिनसे बनाए हैं डोनाल्ड ट्रंप ने उनसे वो ख़त्म कर रहे हैं। तो यहाँ पे वही सिचुएशन है, जो डोनाल्ड ट्रंप को पसंद था वो यहाँ पर इनको पसंद नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग देख पाओगे इंडिया के साथ अगर हम बात करें तो सही है कि यहाँ पे कॉपरेशन वगैरह आप देख पाओगे, डिफेंस एंड सिक्योरिटी कॉपरेशन के ऊपर काम कर रहे हैं बाइडन, तो यहाँ पे काफ़ी बढ़िया से अभी रिलेशन चल रहे हैं। लेकिन अगर हम बात करें ये सब रिलेशन तभी चलेंगे जब यूएस चाइना अलग अलग रहेंगे। जब यूएस चाइना एक हो गए, जिस दिन भी जिस दिन भी यूएस और चाइना के रिलेशंस अच्छे हो जाएंगे उस दिन इंडिया के लिए यहाँ पे खतरनाक बन जाएगा, खतरे की घंटी बज जाएगी, है ना। उसके बाद यहाँ पे अगर हम बात करें बहुत सारे इशू ऐसे हैं जिनके ऊपर हमें बाइडन जो है वो सपोर्ट ही नहीं करते हैं, जैसे कि कश्मीर हो गया, कश्मीर वाला इशू के ऊपर सपोर्ट नहीं करते हैं बाइडन। साथ ही साथ ह्यूमन राइट्स से रिलेटेड काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स क्रिएट हो जाती हैं इंडिया के अंदर, उन चीज़ों को भी यहाँ पर सपोर्ट नहीं करते हैं। तो काफ़ी सारी चीज़ें हैं जिन पर बाइडन यहाँ पर अपना सपोर्ट नहीं दिखाते हैं। ये सारी चीज़ें भी इस आर्टिकल के अंदर बताई गई हैं, यानी कि दोनों ही पहलू बताए गए हैं कि कहीं पर इंडिया के लिए सपोर्टिव भी है और दूसरी जगह इंडिया के लिए सपोर्टिव नहीं है। ओके, नाउ जो नेक्स्ट एडिटोरियल है यहाँ पर वो बताया जा रहा है no to vaccine nationalism, yes to global cooperation. मतलब कि भाई जिस भी कंट्री ने वैक्सीन बनाई है तो वो अपने स्वार्थ के लिए यूज़ ना करे, सिर्फ अपनी कंट्री के अंदर यूज़ ना करे, उसके साथ वो ग्लोबल कोऑपरेशन भी दिखाए, यानी कि अब नेशनलिज्म ना दिखाए। यानी कि मान लो इंडिया ने कोई वैक्सीन बना ली है तो इंडिया ऐसा ना करे कि वो अपना ही अपना खाली यूज़ करे, उसको वो भी करना है कि पूरी ग्लोबल वर्ल्ड में जितना वो प्रोवाइड करवा सके उतना वो प्रोवाइड करवाए पूरी दुनिया के अंदर वैक्सीन, जिससे कि सब मिलकर काम कर पाएंगे, रिलेशन भी अच्छे होंगे, दूसरी बात अच्छी तरीके से पूरी दुनिया लड़ पाएगी किसी भी बीमारी से, है ना। ना उसके बाद यहाँ पे आप देख पाओगे वर्ल्ड वाइड काफ़ी सारी डिप्लोमेसी देखने को मिलती है वैक्सीन को लेकर। अगर हम बात करें काफ़ी सारी कंट्रीज़ ऐसी होती हैं जो पहले से परचेज कर लेती हैं ढेर सारी वैक्सीन, गरीब कंट्रीज़ को नहीं मिल पाता है, तो ऐसा नहीं होना चाहिए, सभी लोगों को हम लोग को बराबर रख के चलना पड़ेगा। नाउ यहाँ पे आप देख पाओगे इंडिया और चाइना काफ़ी बढ़िया काम कर रहे हैं वैक्सीन को क्षेत्र में, अगर हम देखें काफ़ी बढ़िया तरीके से काम चल रहा है। कुछ वैक्सीन आप लोग देख पाओगे 82% जो फाइजर वैक्सीन है, 78% जो मॉडर्ना वैक्सीन है, ये सब एडवांस के अंदर परचेज कर ली गई है रिचर कंट्रीज़ के द्वारा। जितनी भी डेवलप्ड कंट्रीज उन्होंने काफ़ी सारी एडवांस में जो है वैक्सीन को परचेज कर लिया है। उसके बाद आप लोग यहाँ पर देख पाओगे जो इसी चक्कर में जो पुअर कंट्रीज़ हैं वो पीछे रह गई हैं इस वैक्सीन के चक्कर में, सॉरी इस वैक्सीन के लिए, क्योंकि जो बड़ी बड़ी कंट्रीज़ हैं, जो अमीर अमीर कंट्री है उन्होंने पहले से ही परचेज कर लिया एडवांस के अंदर, तो पुअर कंट्रीज़ को यहाँ पर ये नहीं मिल पा रही हैं। उसके बाद अगर हम बात करें, लेकिन फिर भी इंडिया काफ़ी बढ़िया काम कर रहा है। इंडिया ने अभी ब्राज़ील को दो मिलियन डोजेज दिए हैं वैक्सीन के, ठीक है। यहाँ पे तेईस जनवरी की बात है, तो काफ़ी बढ़िया तरीके से यहाँ पे इंडिया अभी भी काम कर रहा है और इंडिया को करना भी चाहिए इस तरीके से। इंडिया के रिलेशंस भी काफ़ी अच्छे तरीके से मेंटेन हो रहे हैं इसके अंदर, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे इंडिया का एक कोऑर्डिनेटेड ग्लोबल एफर्ट है और यहाँ पर काफ़ी बढ़िया तरीके से आज के टाइम पे देखें तो रोल प्ले कर रहा है। हालांकि अगर दूसरी बात करें हम जो बाकी सारे, जैसे ब्राज़ील हो गया, नेपाल हो गया, अभी इंडिया ने नेपाल को भी वैक्सीन दी है, ब्राज़ील को भी दी है, भूटान को भी दी है, है ना। तो यहाँ पे ब्राज़ील और नेपाल ने तो चाइना से लेने को मना कर दिया था, नहीं चाइना की वैक्सीन लेने से मना कर दिया, तो <laughs> यहाँ पर सोचा होगा कि हाँ भाई चाइनीज़ वैक्सीन है, तो यहाँ पर ये चाइना का सामान है, चाइना का सामान आप लोगों को मालूम है किस तरीके से निकलता है, है ना। तो यहाँ पे ब्राज़ील ने अपने जो है चिंता दिखाई कि भाई हम लोग चाइना की वैक्सीन नहीं लेने वाले, नेपाल ने भी चाइना की वैक्सीन नहीं ली और यहाँ पर डायरेक्टली इंडिया ने अपनी वैक्सीन को सेल आउट किया है। ओके, उसके बाद अगर हम बात करें तो इस तरीके से चीज़ें चलेंगी तो बढ़िया रहेगा और जो पुअर कंट्रीज़ हैं उनको भी हम लोग हेल्प कर पाएंगे, जो अफोर्ड नहीं कर पा रही हैं उनकी हेल्प हमें सबसे पहले करनी चाहिए। रिचर कंट्रीज़ को भी देना है, ऐसी बात नहीं है, लेकिन सबको साथ में लेकर चलना है, ठीक है। पुअर कंट्रीज़ को हमें पीछे नहीं छोड़ना है। उसके बाद यहाँ पे आप लोग देखोगे हम लोगों ने गोल सेट किए हैं, पूरी दुनिया ने गोल सेट किए हैं कि वो सत्रह सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल लेकर चलेंगे, उन गोल्स पे काम करेंगे, ठीक है। तो उसी तरीके से जो सत्रह में से जो तीसरा गोल है वो हेल्थ लाइफ्स को लेकर कि भाई हेल्थ केयर के ऊपर काम करा जाएगा, सारी कंट्रीज मिलकर काम करेंगी। अगर कुछ भी ऐसी सिचुएशन आती है जो पूरे वर्ल्ड की, पूरे वर्ल्ड को परेशान करती है तो उसके लिए पूरी आपस में सब मिलकर काम करेंगे। तो ये हमने पहले से डिसाइड किया था, तो इसके बेसिस पर हम लोग को काम करना चाहिए। और इसी के अंदर सत्रह गोल के अंदर जो पहला गोल था वो था पॉवर्टी को ख़त्म करना। इसके ऊपर भी काम करना चाहिए कि हम लोग को मिलकर काम करना है कि भाई पॉवर्टी को ख़त्म कर पाएँ। लेकिन आज के टाइम पे देखें तो पॉवर्टी और ज़्यादा बढ़ती जा रही है due to the COVID nineteen pandemic, ठीक है। तो इसको भी ख़त्म करने का हमने गोल सेट किया था। तो आपस में मिलेंगे तो ही काम कर पाएंगे, अगर आपस में डिस्प्यूट चलते रहेंगे, लड़ते रहेंगे तो किसी से किसी की नहीं बनने की और जो है ऐसी सिचुएशन चलती रहेगी जैसे कि अभी है। ओके, उसके बाद यहाँ पे एक पाथवे बताया, एक रास्ता बताया। क्या रास्ता है इसका? कोवैक्स प्रोजेक्ट। एक कोवैक्स प्रोजेक्ट है, इसमें क्या है, ग्लोबल रिस्क शेयरिंग मैकेनिज्म है, एक तरीका जिसमें पूरे दुनिया के अंदर यहाँ पे क्या हुआ, फेयर डिस्ट्रीब्यूशन होगा वैक्सीन का। तो यहाँ पे कोवैक्स प्रोजेक्ट के अंदर अभी यहाँ पर जो बाइडन भी आ चुके हैं इस, इस प्रोजेक्ट के अंदर में, इन्होंने यूएस प्रेसिडेंट जो बाइडन ने इस प्रोजेक्ट को ज्वाइन कर लिया है। तो ये प्रोजेक्ट काफ़ी बढ़िया रास्ता है। इस तरीके से और भी हमें प्रोजेक्ट चाहिए ताकि सारी कंट्रीज जो है मिलकर एक दूसरे की मदद कर सके। जैसे कि यहाँ पे आप लोग देख पाओगे कोवैक्स प्रोजेक्ट से क्या हो रहा है, जो कोविड नाइन्टीन वैक्सीन है उसको हम लोग डिस्ट्रीब्यूट करेंगे बाकी सारी कंट्रीज के अंदर, ठीक है। तो ये था कुछ आर्टिकल। उसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट पेज पे आप लोगों को पहला आर्टिकल ये दिखेगा पेज नंबर सेवन के ऊपर, ये भी एडिटोरियल दे रखा है इसके अंदर, towards sustainable growth. Sustainable growth की तरफ हम लोग बढ़ रहे हैं। तो फिर यहाँ पर कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक को रिलेट किया गया है और रिलेट किया है इसको एनवायरनमेंट से। भाई हम लोग एनवायरनमेंट को, अगर पर्यावरण को अच्छा रखेंगे ना तभी आगे काम कर पाएंगे। अगर पर्यावरण सही रहेगा, पोल्यूशन कम करेंगे तो हमें प्रॉब्लम भी कम देखने को मिलेगी। ये सारी जो बीमारियां निकल कर आ रही है ना, ये हमारी खुद की गलतियां हैं, हम लोग खुद एनवायरनमेंट को सुरक्षा सुरक्षित नहीं रख पा रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे इस आर्टिकल के अंदर वही सारी चीज़ें बताई गई हैं, चलो डिस्कस करते हैं। सबसे पहले आप देख पाओगे जो कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक है, इसने हमें बहुत कुछ सिखा दिया है। ये भी सिखाया है कि भाई जो एनवायरनमेंट है उसको कैसे प्रोटेक्ट करना है, क्योंकि एनवायरनमेंट हमारे लाइफ के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और उसके बाद आप लोगों को ये देखने को मिलेगा इस पेंडेमिक के कोविड नाइन्टीन के दौरान काफ़ी खर्चा हुआ है। इस कोविड नाइन्टीन के दौरान कम से कम 8.1 ट्रिलियन से लेकर 15.8 ट्रिलियन तक लोगों ने पैसा खर्च कर दिया है। इस पूरी दुनिया में पैसा खर्च हुआ है। तो आप समझ सकते हो कितना कि इंडिया की इकोनॉमी से पाँच गुना दस गुना ज़्यादा, ठीक है। उसके बाद इतना पैसा हम लोगों ने खर्च किया। अगर यहाँ पर अब ऐसी तरीका यहाँ पे अगर हम लोग एनवायरनमेंट वगैरह को प्रोटेक्ट करके रखते, चीज़ों को अच्छी तरीके से मेंटेन करके रखते, तो ऐसी सिचुएशन आए ना, इतना पैसा तो वैसे ही बच जाए, इतना पैसा जो हमारा यहाँ पे बर्बाद हो गया एक तरीके से आप लोग ये कह सकते हो। तो यहाँ पर क्या है, नेचुरल एनवायरनमेंट को हम लोग को लेकर चलना पड़ेगा। एनवायरनमेंट बहुत बड़ा रोल प्ले करता है, क्योंकि आज के टाइम पे देखोगे आप वाइल्ड लाइफ कम हो रहा है, ठीक है, वाइल्ड लाइफ कम हो रहा है, इकोसिस्टम बेकार हो रहा है और बहुत सारे पॉल्यूशन देखने को मिलेगा, बहुत सारी गैसेस निकल रही हैं, ठीक है, वो हवा बहुत खतरनाक होती जा रही है। तो भाई एक नेगेटिव चेंज तो आप लोगों को देखने को मिलेगा ही, ठीक है। अगर आप लोग इन चीज़ों को कंट्रोल कर लोगे तो ऑब्वियस सी बात है काफ़ी चीज़ें आप लोग हाथ में कंट्रोल कर पाओगे।
इन्हीं की वजह से जूनोटिक डिजीजेस पैदा हो जाती हैं। जूनोटिक डिजीजेस यानी कि जो जानवर से इंसान में फैलती है और फिर इंसानों से इंसानों में फैलने लगती है, जैसे कि कोरोना वायरस, ठीक है। और इंडिया की बात करें तो इंडिया में काफ़ी सारे जूनोटिक डिजीजेस फैलती फैलती हैं, ठीक है। और यहाँ पर आप लोग देखोगे वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम का ग्लोबल रिस्क रिपोर्ट आया है 2021 का। तो ये याद रखना, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ही ग्लोबल रिस्क रिपोर्ट लेकर आता है। तो 2021 का लेकर आया और उसने बताया कि जो अगर एनवायरमेंटल रिस्क ऐसा रही रहा, एनवायरमेंट के साथ आप ऐसे ही खिलवाड़ करते रहोगे तो ये जो थ्रेटन है ग्लोबल इकोनॉमी को, ये कंटिन्यू रहेगा और आने वाले टाइम में आपको पता है क्या क्या सिचुएशन देखने को मिलेगी। Climate action, climate action failure, human environmental damage देखने को मिलेगा, इन्फेक्शियस डिजीज नई नई आएंगी, बायोडाइवर्सिटी लॉस होगा। तो ऐसी डिजीज का सामना करते रहोगे आप अगर यहाँ पर आप एक्शन नहीं लोगे अभी से ही, ठीक है। उसके बाद एट the last यहाँ पे ये बोला कि भाई इसके लिए काफ़ी सारा हमें स्टेप उठाने पड़ेगा, हम लोग को इन्वेस्टमेंट बढ़ाना पड़ेगा ताकि हम अपनी साइंस को बढ़ा सकें, सस्टेनेबल साइंस को बढ़ा सकें, अपनी डेवलपमेंट को बढ़ा सकें, एनवायरनमेंट को कहीं ना कहीं प्रोटेक्ट कर सकें। इसी के तौर पे जो नेशनल मिशन ऑन बायोडाइवर्सिटी और ह्यूमन वेलबींग है, इसको अप्रूव करा गया था हमारे प्राइम मिनिस्टर के द्वारा, जो कि prime minister science and technology innovatory advisory council के द्वारा इसको अप्रूव करा गया, ठीक है। और हम लोगों ने कोशिश करी है चीज़ों को मेंटेन करने के लिए, और यहाँ पर ऑब्जेक्टिव यही है इसका कि हम लोग अपने सस्टेनेबल यूज़ को बढ़ा सकें, थाउजेंड्स ऑफ ग्रीन जॉब्स को हम लोग दें, ठीक है, एम्प्लॉयमेंट जनरेट करें, लेकिन ग्रीन जॉब्स के लिए, ना कि हम लोग एनवायरनमेंट को बेकार करें, ठीक है। तो इस तरीके से अगर हम चीज़ों को लेकर चलेंगे और यहाँ पर एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट करके चलेंगे, इकोलॉजी को डेवलप करके चलेंगे, तो हम लोग चीज़ों को कंट्रोल कर पाएंगे। अदरवाइज यहाँ पर चीज़ें ऐसे की जैसे चल रही हैं वैसे के वैसे होती रहेंगी और नई नई बीमारियाँ हम लोग को आने वाले टाइम पे देखने को मिल जाएंगी। उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल स्मार्ट वॉल्स के बारे में बताया गया है, smart walls for Indian borders. यानी कि इस, देखो अभी बॉर्डर के टाइम पे क्या होता है, बॉर्डर के ऊपर हमारे अगर आप देखोगे बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स हो जाती है, ठीक है, एसएसबी हो जाता है, बहुत सारी यहाँ पर बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स होती है ना। अगर हम यहाँ पे बात करें बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स वहाँ पे लगातार खड़ी रहती है। देखो वो, वो भी इंसान है, ठीक है, उनको भी नींद वींद आ जाती है, बहुत सारी सिचुएशन हो जाती है, ठीक है। तो अगर हम जगह बॉर्डर की जगह स्मार्ट वॉल्स का यूज़ करें तो कितना बढ़िया रहेगा, जो कि अमेरिका ने यूज़ किया हुआ है। अमेरिका और मैक्सिको के बीच में जो है ये बॉर्डर बना हुआ है स्मार्ट वॉल्स का। इसमें क्या होगा, स्मार्ट वॉल के थ्रू यहाँ पर हम लोग बॉर्डर बना देंगे, जिस जो कि काफ़ी बढ़िया भी रहेगा। अगर हम बात करें आज के टाइम पे जो बॉर्डर है वो काफ़ी फिजिकल बॉर्डर है, काफ़ी कमज़ोर भी है, इस पर लोग आ जा आ भी जा सकते हैं, आ सकते हैं, जा सकते हैं यहाँ से। लेकिन जो स्मार्ट बॉर्डर होगा उसमें आप कह सकते हो वो उसमें फिजिकल बैरियर नहीं होगा, उसके अंदर सेंसर होंगे, रेडार्स होगा, एक टेक्नोलॉजी होगी, अगर आप लोग क्रॉस करने की कोशिश भी करोगे तो तुरंत पता चल जाएगा। तो ये सारी सिचुएशन होंगी। तो स्मार्ट वॉल्स की ज़रूरत है हम लोग को आज के टाइम पे लाना चाहिए स्मार्ट वॉल्स को, ये बताया जा रहा है, ताकि जो काम है वो ज़्यादा इफेक्टिव, इफेक्टिवली होगा और हम लोग चीज़ों को और ज़्यादा अच्छी तरीके से देख पाएंगे और ज़्यादा अच्छी तरीके से निगरानी रख पाएंगे, कंट्री और ज़्यादा सिक्योर रहेगी। तो ये काफ़ी सारे इसके बेनिफिट्स भी हो गए। तो गाइज यहाँ पर ये थे हमारे कुछ पहले के एडिटोरियल, कल के एडिटोरियल्स, क्योंकि आप लोग को मालूम है कि हम लोग कल के एडिटोरियल्स को कवर करते हैं, एक दिन पीछे के एडिटोरियल्स को कवर करते हैं। तो आज के एडिटोरियल जो है वो हम लोग कल कवर करेंगे, कल के परसों करेंगे, तो इस तरीके से चलते हैं, ठीक है, जिससे आप लोगों को कंप्लीट न्यूज़पेपर एनालिसिस मिलता है। और यहाँ पर ऐसे ही हम लोग चलाते हुए आ रहे हैं काफ़ी टाइम पहले से।
तो इसकी कोई टेंशन नहीं है, यहाँ पे सारे एडिटोरियल कवर करे जाते हैं, बिल्कुल टेंशन मत लो, वीडियो देखो और यहाँ पे आपका न्यूज़पेपर एनालिसिस कंप्लीट। वीडियो आज के देख लिए, काम हो गया आपका, आज, आज का आपने न्यूज़पेपर पढ़ लिया, ठीक है, ऑफ कर दो। नाउ गाइस यहाँ पे इसी के साथ होता है आज का हमारा लेक्चर समाप्त। मिलेंगे आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day.